ब्यूटिफुल गुड मॉर्णिंग एविवन, माइनम इस मिसिस एनी स्मित, लालबाग गल संटर कॉली से, क्लास नाइन्थ सब्जेक्ट होम साइंस, बच्चो हम आपके सामने सेकिंड चेप्टर लेकर के आए हैं, और इसके चार-पांच लेक्षर मैंने आपको दिये हैं, अब नेक्स लेक्षर में हम आपको बताएंगे ग्रह विवस्था के उद्देशे क्या होते हैं, बच्चो हम ध्यान से सुनेंगे, ग्रह की विवस्था करती हैं, और जो ग्रह की संचालिका होती हैं, वो कौन होती हैं, ग्रह का सारा भार जो होता है, वो ग्रहनी के उपर हो परिवार के सबस्तों की अविशकताएं पूरी हो सकें, सबी सदस्ते सुखी तथा संतुस्त रह सकें, परिवार के सबी सदस्तों का शरीडिक, मानसिक, आर्थिक वा अध्यातनिक विकास हो, ये कौनसा हमारा पॉइंट है? फर्स्ट पॉइंट है जो परिवार के सदस्तों का सरवागीन विकास हो सके सेकिंड है हमारा आय व्याय में संतुलन बनाना जो हमारी घर की जो परिवारिक आय होती है उसको हमें कितना खतम करना है कितना उसको हमें बचाना है इसमें हमें क्या करना पड़ता है संतुलन भिठाना पड़ता है ग्रह कारे में कुशल्ता रुचि ग्रह वस्था के लिए अवश्यक है कि परिवार के सबी सद्स से कारों को रुचि पून संपन करे कुशल्ता तथा रुचि पून कारे संपन करने से समे श्रम तथा धन की бचत होती है कोई किसी से काम अगर हम जबरदस्ती कराएंगे तो उसको दस बारतों हमें कहना पड़ता है तो हमें अगर रूची पूर्ण कार कर रहे हैं हम घर के अंदर तो हमारा क्या होता समय की बचत होती है श्रम की बचत होती है और धन की भी बचत होती है विश्राम तथा मनुरंजन ग्रह के कारों की विवस्था इस प्रकार होनी चाहिए कि सभी कारे पूरे हो जाएं और साथी विश्राम वा मनुरंजन के लिए भी परियाप्त समय मिल सके ऐसा नहीं कि पूरा दिन कामी काम हम करते रहें तो हमें इतना करना चाहिए कि हम काम भी हमारे सारे हो जाएं थोड़ा सा हम मनुरंजन भी कर लें और हम विश्राम भी कर लें समाच सेबा, last point है हमारा समाच सेबा, ग्रह में वस्ता का उद्देश सेबा और अध्यात्मिक विकास करना है ग्रह कारें के अत्रिक्ट सारे हमारे पास कुछ समाज की सेवा के लिए तथा धार्मिक कार्यों के लिए भी समय होना चाहिए मतलब समाज सेवा का मतलब है हमें शोशल होना चाहिए और धार्मिक कार्यों के लिए भी हमें समय निकालना चाहिए तो बच्चों आज हम आपको इतना ही बताएंगे next lecture में हम आपसे फिर मिलते हैं thank you so much